मेरे इस नए चैनल में सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है रोहित। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि हवा क्यों बहती है और कैसे बहती है, किस कारण से आंधी आती है। <clears throat> यह जियोग्राफी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम जानते हैं कि हवा होती क्या है। What is air? हवा क्यों क्या होती है? वायु। गए mixture of gas is called air. गैसों के मिश्रण को मिश्रण को वायु कहते हैं। वायु कहते हैं। हमारे एटमॉस्फेयर में जैसा कि नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट रहती है, ऑक्सीजन इक्कीस percent, carbon dioxide zero point zero percent three percent रहती है। अब जानते हैं हवा किसे कहते हैं। movement of air यानी कि वायु के बहाव को, वायु के बहाव को हवा कहते हैं। हवा हवा कहते हैं। अब हम जानेंगे कि ये होता क्यों है, हवा क्यों बहती है। Due to pressure difference, pressure difference की वजह से हवा बहती है। मान लीजिए ये high pressure एरिया है, दूसरी तरफ low pressure एरिया है। जो movement रहता है air का, movement of air, वो high pressure एरिया से low pressure की तरफ रहेगा। मान लीजिए यहाँ पे low pressure एरिया है और इसके साइड में high pressure एरिया है, तो ये जो low pressure एरिया की जगह है, ये high pressure pressure की जो air है इसका स्थान घेरने की कोशिश करेगी। एक उदाहरण के एनसीईआरटी के एक उदाहरण से इसको और अच्छी तरह समझते हैं। मान लीजिए एक छड़ी है, इस पे दो गुब्बारे हमने बांधे हुए हैं। बीच में यदि इस जगह पर हम लोग अपना मुंह रखकर फूंक देते हैं तो ये आपस में गुब्बारे आपस में कुछ इस प्रकार सट जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे फूंकने से low pressure area create हो गया और बगल में high pressure एरिया था, इस वजह से दोनों गुब्बारे आपस में सट जाते हैं।
अब हम जानते हैं कि ये हमारी पृथ्वी की बनावट के हिसाब से ये होता क्यों है। इस साढ़े तेईस डिग्री ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और नॉर्थ की तरफ, और साढ़े तेईस डिग्री ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है। मकर रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा बीच में इक्वेटर है। इस एरिया में I hope आपको पता होगा कि यहाँ पे सूरज की रोशनी सबसे अधिक पड़ती है। सूरज की रोशनी अधिक पड़ने के कारण, सूरज की रोशनी यहाँ पे अधिक पड़ने के कारण यहाँ पे जो हवा है वो गर्म होकर ऊपर की ओर उठने लगती है। ये हवा ऊपर की ओर उठने लगती है। ऊपर की ओर उठने की वजह से यहाँ पे low pressure क्रिएट हो जाता है। Low pressure क्रिएट हो जाता है। Low pressure क्रिएट होने की वजह से ये जो बगल की हवा रहती है नॉर्थ की और साउथ की, यहाँ पे ये गर्म हवा रहती है, ये ऊपर उठ जाती है। और बगल में पोल्स पे वैसे ही ठंडा रहता है, यहाँ पे high pressure हो जाता है और बीच में low pressure. Low pressure होने की वजह से ये बगल की हवा है, इसका low pressure एरिया का स्थान ग्रहण करने की कोशिश करती है। तो यहाँ पे ये movement होता है, नॉर्थ की तरफ होता है क्लो anti clockwise, anti clockwise, और साउथ की तरफ होता है क्लॉकवाइज। I hope ये इतना आपको समझ में आया होगा। अब आगे हम जानते हैं, ये तो हमारा टॉपिक था कि आंधी किस वजह से, आंधी नहीं हवा क्यों बहती है। अब हम जानेंगे कि आंधी किस वजह से आती है। देखिए, movement of air था, movement of air called wind, ये हो गया हमारा। जब हवा बहती है तो उसको हम लोग, वायु बहती है तो उसको हम लोग हवा का नाम देते हैं, कहते हैं कि हवा बह रही है। अब हम इसमें जानेंगे wind प्लस डस्ट, यानी कि धूल, धूल हवा, हवा और धूल अगर मिक्स हो जाएगी तो इसको हम लोग कहेंगे आंधी, आंधी। अब और आगे देखिए, ये तो हो गया हमारा स्थल पर, स्थल पर यानी भूमि पर। आगे wind plus dust plus water, हवा, धूल, पानी। ये हमारा होता है समुद्र में। इसको हम लोग क्या कहते हैं? ये तीनों अगर मिल जाएगा तो इसको क्या कहेंगे? साइक्लोन। साइक्लोन या हिंदी में चक्रवात। यही चक्रवात हमारे उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में अभी फ़िलहाल में आया था। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।